कि अनगिनत राही गए इस राह से उनका पता क्या, पड़ गए कुछ कुछ लोग इस पर छोड़ पैरों की निशानी, यह निशानी मूक होकर भी बहुत कुछ बोलती है, खोल इसका अर्थ पंथी पंथ का अनुमान कर ले, पूर्व चलने के बटोही बाट की पहचान कर ले। मन करे सो प्राण ले, जो मन करे सो प्राण दे, वही तो एक सर्वशक्तिमान है। विश्व की पुकार है, यह भागवत का सार है कि युद्ध ही तो वीर का प्रमाण है। कौरवों की भीड़ हो या पांडवों का नीर हो, जो लड़ सका है वो ही तो महान है। जीत की हवस नहीं, किसी पे कोई वश नहीं, क्या जिंदगी है ठोकरों पे मार दो, और मौत अंत है नहीं तो मौत से भी क्यों डरे, ये जाके आसमान में दहाड़ दो। हेलो दोस्तों, जैसा कि सिविल सर्विसेज एग्जाम के प्रिपरेशन में हम लोग अक्सर प्लानिंग और इम्प्लीमेंटेशन के बीच में डायलेमा में पाते हैं। ऐसा होता है कि कई सारे कैंडिडेट रोज नए नए प्लानिंग कर रहे हैं, सपने बुन रहे हैं, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन में वो काफ़ी पुअर होते हैं, और जब वो इम्प्लीमेंट उसे नहीं कर पाते तो जाहिर सी बात है उन्हें सफलता नहीं मिलती है। आखिर हम जो सपने बुनते हैं या सिविल सर्विसेज एग्जाम की तैयारी में जो हमारा ड्रीम है या एस्पिरेशन है उसे रियलिटी में कन्वर्ट करने के लिए जो जर्नी है, जो सफ़र है, उसे हम कैसे इम्प्लीमेंट करें ताकि हमारी प्लानिंग जो है वो एग्जीक्यूशन इस तरह से हो कि हम अल्टीमेटली अपने गोल को प्राप्त कर सके, अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सके। तो जो प्लानिंग और इम्प्लीमेंटेशन के बीच का जो मिसमैच है या गैप है, उसे हम आज समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। हमारा चैनल dhananjay IAS academy को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें ताकि फर्दर अपडेट्स, नए नए कोर्सेज और लेटेस्ट वीडियोस की जानकारी आपको मिलती रहे। सिविल सर्विसेज एग्जाम हर किसी का एक पैशन है, एक ड्रीम होता है कि मुझे समाज सेवा के लिए सिविल सेवा में जाना है। ड्रीम देखना अच्छी बात है, परंतु उस ड्रीम को हकीकत में बदलने के लिए आपको काफ़ी मेहनत और काफ़ी कठिन जर्नी से भी गुजरनी पड़ती है। उसके लिए जो आपको सेक्रीफाइस करना है, जो प्लानिंग का एग्जीक्यूशन करना है, उसे आपको बेहतर तरीके से समझने की आवश्यकता होती है। अन्यथा सिर्फ मुंगेरी लाल के सपने देखते रहने से आपको सफलता प्राप्त नहीं होती। हर व्यक्ति की ये चाहत होती है कि वो एक दिन सिविल सर्वेंट बने, समाज में जाकर लोगों के बीच काम करे। इनफैक्ट पोटेंशियल भी होती है, लेकिन यहां पर एक जो काफी क्लासिक डिफरेंस है उसे हमें समझना पड़ेगा कि सिर्फ पोटेंशियल का होना, that is कहा जाता है विलिंगनेस टू do, करने की चाहत, इच्छा शक्ति, और दूसरा होता है capability to do, that is करने की क्षमता। अब यही जो है वो दो अलग अलग तरह के कैंडिडेट दिखते हैं। एक जो रोज सपने बुन रहा है, चाहत है उसके पास करने की, और दूसरा जो अपनी क्षमताओं को बढ़ाने के लिए प्रयासरत है, वह इस कोशिश में है कि किस तरह से वो अपनी क्षमता को ऐसा बना ले कि उसका पोटेंशियल जो है वो रियलाइज होकर अल्टीमेटली उसके ड्रीम को फुलफिल कर सके। विलिंगनेस टू do, अगर मान लीजिए मैं ये सोचूं कि मैं भी जो है आईपीएल में किसी टीम के साथ खेलूं और सेंचुरी मारूं या काफी बेहतर प्रदर्शन करूं, यह मेरी चाहत हो सकती है, लेकिन क्या मेरे अंदर वो क्षमता है? क्या मैंने उस पर काम किया है? क्या मैं आईपीएल में जो खिलाड़ी खेल रहे हैं और जिस स्तर का वो प्रदर्शन कर रहे हैं उस स्तर का प्रदर्शन अपने आप में लाया है अपने प्रैक्टिस सेशन के जरिए? ऑब्वियसली नहीं। तो यहाँ मेरी जो विलिंगनेस है वो किसी काम की नहीं है, क्योंकि मैंने अपनी कैपेबिलिटी पे ध्यान नहीं दिया है। इसलिए सिर्फ विलिंगनेस का होना आपको सफलता की गारंटी नहीं देता है। अब एग्जीक्यूशन फेज के लिए आपको सीरियस स्ट्रेटजी बनाने की जरूरत होती है, गंभीर तरीके से आपको प्रायोरिट-, प्रायोरिटाइज करने की जरूरत होती है, अपने स्ट्रेंथ और वीकनेसेस को जानने की जरूरत होती है कि कहां आपको ज्यादा वर्क करना है, कहां आपको रिलेटिवली थोड़ा कम वर्क करना है। जैसे डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन ने कहा कि अनगिनत राही गए इस राह से उनका पता क्या, पड़ गए कुछ लोग इस पर छोड़ पैरों की निशानी, यह निशानी मूक होकर भी बहुत कुछ बोलती है, खोल इसका अर्थ पंथी पंथ का अनुमान कर ले, पूर्व चलने के बटोही बाट की पहचान कर ले। तो जब आप इस पाथ पे आते हैं तो आपको जो है इसमें आने वाले हर्डल्स और जितनी भी तरह के आपकी चैलेंजेस हैं उन्हें भी अच्छी तरीके से भली भांति समझना होगा। आई बात समझ में? तो सबसे पहले जो एक क्लासिक कैंडिडेट मान लीजिए सपोज वो फ्रेशर है, तो उसे एक डेली टारगेटेड प्लान, एक प्लान्ड अप्रोच का जो परफॉर्मेंस होता है वो अनप्लान्ड अप्रोच से बिल्कुल ही अलग होता है। क्योंकि अगर आप देखें तो एनर्जी हर किसी के पास है, पोटेंशियल हर किसी के पास है, लेकिन एक अनप्लान्ड वे में, जिग जैग वे में अगर आप परफॉर्मेंस करते हैं तो अगर आपको पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जाना है तो आपके पहुंचने का डायरेक्शन कई सारा हो सकता है, जिसमें आपके समय यानी कि अटेम्प्ट की बर्बादी होगी। लेकिन अगर आप प्लान्ड और टारगेटेड वे में अप्रोच रखते हैं तो आप directly relatively short plan, that is one attempt में आप इसे कंप्लीट कर सकते हैं और अपने टारगेट को पा सकते हैं। अब इसके लिए क्या करना है, जाहिर सी बात है रेगुलर प्लान, और वो रियलिस्टिक होना चाहिए, हाई हाइपोथेटिकल नहीं कि हाँ एक दिन मैंने इतना ज़्यादा अपने ऊपर प्लानिंग कर लिया कि 16 घंटे पढ़ाई की, अगले 3 दिन तक जो है मैं ठीक से पढ़ ही नहीं पा रहा हूं। तो एक realistic plan considering your own strength and weaknesses, जो कि भली भांति आप खुद ही जानते हैं अपनी कमियों और अच्छाइयों के बारे में। और ये जो प्लान है इसे हम कहते हैं कैलेंडर एक्सरसाइज। ये कैलेंडर एक्सरसाइज क्या है?
आपके स्टडी रूम में एक कैलेंडर हर हाल में लगा होना चाहिए, जिसमें कि प्रतिदिन सुबह उठने के साथ ही आप अपने टारगेट फिक्स करेंगे। डेट, सपोज आज कोई भी डेट है और उस डेट को आपने वन टू थ्री टारगेट आपने फिक्स कर लिया कि हाँ आज मुझे पॉलिटी में ये पढ़ना है, हिस्ट्री में ये पढ़ना है, current affairs में ये पढ़ना है और रोज का एक आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करना है। इसके बाद आपने अपने दिन भर के स्टडी पीरियड में जो भी आपने टाइम निकाला पाँच छः सात घंटे का, उसके बाद आप जो है इसे रिवाइज करते हैं और शाम को जब आप सोने के समय जाते हैं दिन भर की दिनचर्या को खत्म करके, तब आप देखते हैं कि इसमें कितने टारगेट फुलफिल हो पाए, कितने परसेंटेज में हो पाए, हंड्रेड परसेंट हुआ या सेवेंटी परसेंट हुआ या एटी परसेंट हुआ, उसे नेक्स्ट डे कैरी फॉरवर्ड भी करते हैं और अगेन नेक्स्ट डे के टारगेट में आप इसे ऐड कर देते हैं और इस डेट को आप क्रॉस कर देते हैं ताकि आपको यह रियलाइज हो सके कि आज के दिन का यूटिलाइजेशन मैंने कितना किया। Always remember, efficiency is nothing but the output by input. तो यही 24 घंटे उन सभी कैंडिडेट को मिलते हैं जो या तो सफल होते हैं या असफल होते हैं। डिपेंड ये करता है कि आपका आउटपुट कैसा रहा। क्लियर? और इसीलिए आप बहुत ज़्यादा ये futuristic plan, long term plan कि हाँ एक महीने में ये कर लेना है, ऐसा प्लान कभी भी आपका सक्सेसफुल नहीं होता है। कहा गया है काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परलय होए बहुरी करेगा कब। इनफैक्ट श्रीमद् bhagavad gita में भी भगवान ने कहा कि आपको वर्तमान में जीना चाहिए, क्योंकि बीता हुआ कल और आने वाले कल का कोई भौतिक स्वरूप नहीं होता, वह सिर्फ मन की एक अवधारणा है। इसलिए कुछ भी कल पर छोड़ने की बजाय जो आपका आज का टारगेट है वो हर हाल में फुलफिल होना चाहिए। क्लियर? तो सबसे पहला काम जो है वो आपको प्लानिंग से इंप्लीमेंटेशन की ओर जाने में आपको रियलिस्टिक टारगेट करके कैलेंडर एक्सरसाइज के साथ प्रतिदिन आपको प्लानिंग करनी चाहिए, एग्जीक्यूट करना चाहिए। दूसरा क्या है? दूसरा हम कहते हैं इंड्योरेंस लिमिट। हमेशा ध्यान रखें, सिविल सर्विसेज एग्जाम जो है वो एक मैराथन रेस है, वो कोई 100 मीटर रेस नहीं है कि आपने तुरंत एनर्जी लाई और आपने लाइन को क्रॉस कर लिया। यह कोई टी ट्वेंटी मैच नहीं है, बल्कि यह एक टेस्ट मैच है। So it needs your inner capability, आपका इंड्योरेंस, आपका जो पोटेंशियल है वो काफी महत्व रखता है इस एग्जाम को क्वालिफाई करने में। साथ ही साथ जो आपका पेशेंस लेवल है वह भी काफी बड़ा रोल प्ले करता है। फॉर एग्जाम्पल, पहले वीक आप मात्र चार घंटे की ही पढ़ाई कर पाए, कोई बात नहीं, इसे एक सप्ताह तक कंटिन्यू करें, लेकिन प्रतिदिन चार घंटे की पढ़ाई जरूरी है। फिर एक सप्ताह के बाद हाफ एन आवर से इंक्रीज करें और इसे फोर एंड हाफ आवर बनाएं। ऐसे हाफ एंड आवर से हर हफ्ते अगर आप इंक्रीज करते हैं तो वन मंथ के बाद आपका एक स्टेमिना डेवलप हो जाएगा कि सिक्स आवर्स की रेगुलर स्टडी जो है वो आप इजीली कंप्लीट कर पाएंगे। और ये आपका सिक्स टू एट आवर जो है ये थ्रेशोल्ड लिमिट है, इसे आप ऑलवेज, और ये सेल्फ स्टडी की बात मैं कर रहा हूँ कि सिक्स टू एट आवर्स का जो थ्रेशोल्ड लिमिट है उसे आप मेंटेन करके रखें। यहाँ तक पहुँचने में आपको मैक्सिमम वन टू वन पॉइंट फाइव मंथ्स लगेंगे और धीरे धीरे हाफ एन आवर से आपको पर वीक इसको बढ़ाना है। तो हमेशा ध्यान रखें कि success demands from you a lot of hard work, it takes your sleep, sweat as well as it also demands a lot of discipline from you. जैसा कि आप, आप लोगों ने सुना ही होगा कि मन करे सो प्राण ले, जो मन करे सो प्राण दे, वही तो एक सर्वशक्तिमान है। विश्व की पुकार है, यह भागवत का सार है कि युद्ध ही तो वीर का प्रमाण है। कौरवों की भीड़ हो या पांडवों का नीर हो, जो लड़ सका है वो ही तो महान है। जीत की हवस नहीं, किसी पे कोई वश नहीं, क्या जिंदगी है ठोकरों पे मार दो, और मौत अंत है नहीं तो मौत से भी क्यों डरे, ये जाके आसमान में दहाड़ दो। तो जाहिर सी बात है जब आपको सक्सेस पाना है तो डेफिनेटली सिर्फ मुंगेरी लाल के सपने देखने से काम नहीं चलेंगे, आपको जमी पे उतरना ही पड़ेगा, आपको मैदान में कूदना ही पड़ेगा और फिर आपको अपना मेटल टेस्ट करना पड़ेगा। Through your calendar exercise, through your beaker exercise आपको अपना इंड्योरेंस लिमिट भी बढ़ाना पड़ेगा। तो ध्यान रखें कि जब ठान ही लिया है ऊंची उड़ान का, तो फिर कद क्या देखना अब आसमान का। Thank you, all the best.